जय हिंद। आज के इस वीडियो में हम गोधूलि के पाठ दस मछली जो पाठ है इसके लेखक परिचय और सारांश को डिस्कस करेंगे। देखिए, जो मछली पाठ है वह एक कहानी है, अर्थात इसे एक कहानी के रूप में लिखा गया है और इसके लेखक हैं विनोद कुमार शुक्ल। तो चलिए पहले हम लेखक परिचय देख लेते हैं और उसके बाद हम इसके सारांश को डिस्कस करेंगे। देखिए, इसके लेखक हैं विनोद कुमार शुक्ल। उनका जन्म एक जनवरी उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी को छत्तीसगढ़ के राजनांदगांव नामक स्थान पर होता है और इनकी प्रमुख रचनाएं हैं लगभग जय हिंद, सब कुछ होना बचा रहेगा। ये दोनों जो रचनाएं हैं ये इनके कविता संग्रह है। और नौकर की कमीज, खिलेगा तो देखेंगे, दीवार में एक खिड़की रहती थी, ये जो तीनों रचनाएं हैं ये इनके द्वारा लिखी गई प्रमुख उपन्यास हैं। पेड़ पर कमरा और महाविद्यालय, ये दोनों जो रचनाएं हैं इनकी ये कहानी संग्रह है और महाविद्यालय नामक कहानी संग्रह से ही हमारा जो पाठ है मछली उसे लिया गया है। इन्हें कौन कौन सा सम्मान और पुरस्कार मिला, चलिए अब उसको डिस्कस कर लेते हैं। तो देखिए, रघुवीर सहाय स्मृति पुरस्कार उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में इन्हें इन्हें प्राप्त हुआ। और देखिए, दयावती दयावती मोदी कवि शेखर सम्मान उन्नीस सौ संतानवे ईस्वी में प्राप्त हुआ। देखिए, अभी तक हमने पार्ट दस तक के लेखक परिचय डिस्कस कर लिया, तो इन पार्ट दस में से एक लेखक को ये सम्मान जो है दयावती मोदी कवि शेखर सम्मान उन्हें भी प्राप्त हुआ है। तो उस वो जो जिन लेखक को प्राप्त हुआ है उस लेखक का नाम आप कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा। साहित्य अकादमी पुरस्कार, साहित्य अकादमी पुरस्कार उन्नीस सौ नब्बे ईस्वी में इन्हें प्राप्त हुआ है। चलिए अब हम सारांश को डिस्कस कर लेते हैं। देखिए, ये हमारा सारांश दिया गया है कि प्रस्तुत कहानियों के विनोद कुमार शुक्ल के संकलन महाविद्यालय से ली गई है। यानी जो हमारी कहानी है मछली, उसे कहाँ से लिया गया है, तो जो विनोद कुमार शुक्ल का एक कहानी संग्रह है महाविद्यालय, उससे लिया गया है। कहानी बचपन के स्मृति के भाषा शिल्प में रची गई है, अर्थात इसमें जो वक्ता होगा कहानी का वह एक बच्चा बच्चा होगा और इसमें एक किशोर की वय संधिकालीन स्मृति दृष्टिकोण और समस्या है। इस कहानी में किसी किशोर की भी स्मृति दृष्टिकोण, समस्या और वय संधिकालीन स्थिति के बारे में बताया गया है, यानी इसमें किसी युवा के बारे में भी चर्चा की गई है। कहानी एक छोटे शहर के निम्न मध्य वर्गीय परिवार के भीतर के वातावरण, जीवन यथार्थ और संबंधों को आलोकित करती हुई लिंग भेद की समस्या को भी स्पर्श करती है। यानी देखिए, इस कहानी में किस वर्ग के बारे में चर्चा की गई है, तो मध्य वर्गीय परिवार के बारे में चर्चा की गई है, जो कि एक छोटे से शहर में रहते हैं। घटनाएं, जीवन प्रसंग आदि के विवरण एक एक बच्चे की आंखों देखे हुए और उसी के मित्र कथन से उपजी सादी भाषा में है। देखिए, जो, जो कहानी है वह जो बच्चा है एक छोटा सा, वही उसी की वो जो देखता है उसी को इसमें लिखा गया है और उसी के भाषा में उसी को वो जो बच्चा है वो जो सोचता है और जो बोलता है उसी को इस कहानी में लिखा गया है। यहाँ पे सारांश में यही बताया जा रहा है। कहानी का समन्वित प्रभाव गहरा एवं संवेदात्मक है और अपनी प्रतीकात्मकता के कारण मन पर एक अस्थायी प्रभाव छोड़ती है। देखिए, आप कहानी पढ़िएगा तो आपको पता चलेगा कि इतनी कहानी कितनी संवेदनशील है और कहानी में जो हमारे लेखक हैं उन्होंने किस प्रकार एक मछली को उस लड़की से जो संतू की बहन रहती है उन दोनों को रिलेट करते हैं। देखिए, कहानी के बारे में आप चर्चा कर लेते हैं। तो देखिए, कहानी की शुरुआत एक बाजार से होती है जहां संतू अपने भाई के साथ और पिताजी के साथ बाजार गया होता है और उनके पिताजी जो होते हैं उन्हें तीन मछली किन के देते हैं, जिसमें से एक मछली मर गई होती होती है, मर चुकी होती है और दो मछली जिंदा रहती है। कितनी मछली खरीद के देते हैं? तीन। कितनी मर गई होती है? तो एक मर चुकी होती है और दो मछली जिंदा होती है। तो देखिए एक झोला में वो तीनों मछली लेकर घर जाता है, तब तक बारिश होने लगती है तो वो छुपता है, फिर घर पहुंचता है, वो मछली के साथ खेलता है। जैसे हम लोग बचपन में मछली को छूते थे, उससे उसके साथ खेलते थे, वैसे ही वो दोनों भाई संतू और उसका बड़ा भाई खेलते हैं। और फिर वो जाकर देखते हैं कि उनकी दीदी जो है वह रो रही है। फिर जो उनके गाँव, उनके घर का एक नौकर था भग्गू, कौन था? भग्गू, भग्गू उसका नाम है। तो वो जो नौकर था वो मछली को काटता है, मछली को काटता है। तो जैसे ही भग्गू जो था मछली को काटता है, जो भग्गू था वो मछली को मछली को काटता है, तो संतू जो होता है उसमें से एक मछली लेकर भाग जाता है। तो जो जो हमारे कहानी को कहते हैं, जो वक्ता है कहानी के, वो भी उनके पीछे भागते हैं। तो देखते हैं कि जो संतू है वह मछली को पेट से दबाकर बैठा है और वो जो नौकर है भग्गू वो उसे छीनने की कोशिश कर रहा है। तो यहाँ से फिर जो वक्ता है वो घर में दौड़ के जाते हैं क्योंकि उन्हें अपनी दीदी की आवाज़ सुनाई देती है। फिर वो देखते हैं कि उनके पिताजी जो थे वह घर के बाहर टहल रहे थे और बहुत ही उन्होंने ऐसा देखने से प्रतीत होता है जो हमारे कहानी के वक्ता है उन्हें कि दीदी को पापा ने मारा है। फिर वो बोलते हैं, एक लड़के का नाम रखते हैं और बोलते हैं अपने नौकर से कि नरेश, नरेश जो है यदि घर के सामने दिखे तो उसका पैर तोड़ देना, बाद में मैं जो होगा उसे देख लूँगा। तो जो जो दीदी दीदी थी वक्ता की, उन्हें देखते हैं तो जो हमारे लेखक हैं, जो वक्ता हैं इस कहानी के, उन्हें उस मछली की याद आती है, याद आती है जब भग्गू उसे गमछी में लपेटकर काटने के लिए रखता है। जिस प्रकार वो मछली तड़प रही थी उसी प्रकार अभी दीदी भी तड़प रही है, ऐसा हमारे जो वक्ता है कहानी के उन्हें महसूस होता है। और जो यहाँ से एक क्वेश्चन पूछता है कि, कि मछली कहानी में दीदी का प्रेमी कौन था, तो नरेश। ऐसे ये कहानी में क्लियर बताया नहीं गया है, लेकिन ऑब्जेक्टिव में बोर्ड में भी पूछता है, काफ़ी बार पूछा है और पूछ भी सकता है कि कहानी, सॉरी मछली कहानी में दीदी के प्रेमी कौन थे, तो नरेश थे। इस प्रकार इस पाठ के हमने लेखक परिचय, सारांश और कहानी के बारे में भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को डिस्कस कर लिया। नेक्स्ट वीडियो में हम इसके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे, जिसे देखने के लिए आपके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में मछली पाठ के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के साथ। धन्यवाद।